हाय दोस्तों, तो boat लॉन्च करने वाला है अपना एक नया ईयरड्रॉप जिसका नाम है boat Airdopes 121 pro plus. और एक साल पहले इसका वर्जन वन लॉन्च किया गया था, वो बहुत ही अच्छा बिका था और ये भी मुझे लगता है अच्छा बिकेगा, ठीक है। तो ये आपको अमेजन पे देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको टोटल बारह सौ के अंदर इसका प्राइस आपको देखने को मिल जाएगा, मतलब ट्वेल्व हंड्रेड में आपको यह देखने को प्राइस आपका मिल जाएगा। अब इसका जो मेन अट्रैक्शन इस earbuds का है वो है इसका डिस्प्ले। आपको केस में एक बैटरी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है <laughs> देखने को मिल जाता है जिस और कितना बैटरी है और बैटरी परसेंटेज शो करेगा, जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ऐसा ही कुछ आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर जब बैटरी की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको बैटरी बैकअप कितना मिल जाता है, तो आपको हंड्रेड आवर्स का प्लेबैक टाइम मिल जाता है। और फास्ट चार्जिंग को ये ईयरबड सपोर्ट करता है, मतलब अगर पाँच मिनट चार्ज करेंगे तो सौ मिनट और हंड्रेड मिनट्स का आपको ऑलमोस्ट प्लेबैक टाइम आपको देखने को मिल जाता है। ऑडियो क्वालिटी की बात करूँ तो यहाँ पर आपको ऑडियो क्वालिटी भी डिसेंट मिल जाता है। इस पर टोटल आपको चार माइक मिल जाता है, टोटल दो, एक एक ईयरबड में दो दो माइक, ऊपर एक नीचे और इधर भी ऊपर एक नीचे, ऐसे करके टोटल आपको चार माइक देखने को मिल जाता है। विथ boat का ई एन एक्स टेक्नोलॉजी का सपोर्ट, जिसका मतलब boat का जो जब आपका वॉइस आप किसी से बात करेंगे जो आपको वॉइस का क्वालिटी होगा तो इनहेंस होगा, अच्छा होकर सुनाई देगा दूसरे को, यही है। नेक्स्ट ऑडियो कैंसिलेशन की बात करूँ तो यहाँ पर आपको ऑडियो कैंसिलेशन भी मस्त होने वाला है। ऑडियो नॉइस कैंसिलेशन, भाई ऑडियो कैंसिलेशन क्या बोल रहा हूँ, नॉइस कैंसिलेशन होता है ऑडियो कैंसिलेशन। <laughs> तो ऑडियो कैंसिलेशन भी आपको डिसेंट से आपको देखने को मिल जाता है और बैकग्राउंड नॉइस सब क्लियर हो जाएगा। boat का सिग्नेचर साउंड आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। boat का सिग्नेचर साउंड का मतलब boat का जो बेस है एक रेटिंग दिया गया है, boat का बेस का क्वालिटी, उसके बाद साउंड का कितना वॉल्यूम इंक्रीज करेंगे, कितना क्रिस्टल क्लियर होगा, वो सब मिलाकर boat का सिग्नेचर साउंड एक का रेटिंग है। मतलब आप सोच लीजिए इजी भाषा में boat का एकदम परफेक्ट जो बैलेंस होता है बेस और साउंड का, वही से उसे कहते हैं boat का सिग्नेचर साउंड। ड्राइवर की बात करूँ तो यहाँ पर आपको टेन एम एम का ड्राइवर मिल जाता है, ठीक है। और अगर फिटिंग की बात करूँ तो फिटिंग तो भी बहुत ही अच्छा हो जाता है, आप गिरने का कोई चांस नहीं है जितना आप गिला लीजिए, तो यहाँ पर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट गेमिंग की बात करूँ तो यहाँ पर आपको बीस्ट मोड आपको देखने को मिल जाता है। पर मैं बोलूँगा ये बीस्ट मोड नहीं है, इसे आप लो लेटेंसी कह सकते हैं, beast mode, sorry low latency. Next यहाँ पर आपको गेमिंग मोड की अगर मैं बात करूँ तो गेमिंग मोड एक्चुअली नहीं कहूँगा, यहाँ पर आपको बीस्ट मोड कह सकते हैं, जो कि है फिफ्टी मिली सेकेंड्स। अगर आप गेमिंग के लिए पर्पज़ के लिए ले रहे हैं तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि इससे भी अच्छा फोर्टी मिली सेकेंड्स का आपको earbuds आपको देखने को मिल जाता है, जो गेमिंग के लिए स्पेसिफिकली बना गया, बनाया गया है। ब्लूटूथ 5.3 को ये सपोर्ट करता है, जो कि अभी लेटेस्ट है मार्केट पर। और सेकेंडली वाटर रेटिंग फाइव I P X five use किया गया है, जिसके मदद से अगर पानी में गिर भी जाता है कोई भी आपको दिक्कत नहीं आने वाला है, आप आराम से इसे यूज़ कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसे आपको लेना चाहिए या नहीं। देखिए ये ईयरबड आपको boat की तरफ से आ रहा है, एक साल का वारंटी भी मिल जाएगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप ज़रूर वारंटी क्लेम कर सकते हैं और सात दिन का रिप्लेसमेंट मिल जाता है। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वहाँ पर आपको इस बहुत ही अच्छा प्राइस में आपको मिल रहा है, बारह सौ रुपये में आपको ये मिल रहा है। तो अगर आप सोच रहे हैं लेना या नहीं तो ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में कुछ नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।